आज मैं आप लोग को यह बताऊंगा कि कौन कौन से Regulations या Act या Rules है जो Mining में या फिर coal Mining या Metal Mining या फिर कोई भी Mining में यूज होते हैं तो चलिए आपको बता देते हैं वो कौन कौन से Rules और Regulation है सबसे पहले यूज होता है जो कि होती important है पहला है पोल माइन्स Regulation 2017 यह पहले कोल माइन्स Regulation 1957 का जो 2017 में अपडेट किया गया है दूसरा है माइन्स एक 1952 जो अभी यही चल रहा है तीसरा है माइन्स रूल 1955 चौथा है माइन्स रेस्क्यू रूल 1985 पाच्वा है माइन्स ग्रेच रूल 1966 छठा है माइन्स वोकेशनल ट्रेनिंग रूल 1966 इसको वी टी आर भी बला जाता है वोकेशनल ट्रेनिंग रूल सात्वा है Central Electricity Authority CEA Measures for Safety and Electric Supply Regulations 2017 जो इलेक्ट्रिक से यूज होने वाले समान है कोल माइन्स में वो सी ये रेगुलेशन 2017 से अभी यूज होते हैं और इसके पहले 2003-1990-1996 और इसके माल का टाइम से टाइम टू टाइम अपडेटेट होता रहा अगला है दब मेटाली फेरस माइन्स रेगुलेशन 2018 जैसे कोल माइन्स होता है उसी तरह मेटल के लिए मेटाली फेरस माइन्स रेगुलेशन 2018-1994 दस में नेशनल मिनेरल पॉलिशी 2019 यह अभी अपडेट किया गया है इसके पहले बहुत सारी मिनेरल पॉलिशी आये हैं और अभी अपडेटेट है 11 नमर में मिनेरल कंजर्वेशन डेवलप्मेंट रूस 2017 12 नमर में इंवार्मेंटल एक्ट 1986 प्रोटेक्शन के लिए 13 नमर में कोल माइन्स कंजर्वेशन डेवलप्मेंट रेक्ट 1974 चाउदा कोड अब क्रिमिनल प्रोसीडियूर 1973 पंद्रा ओप्सोर एरियाज मिनेरल कंशेशन रूल्स 2006 16 नेशनल मिनेरल एक्सलोरेशन ट्रस्ट रूल 2015 17 इंडियन मेडिकल कॉंसिल एक्ट 1956 18 पेमेंट ओफ वेजेस एक्ट 1936 19 जेनरल क्लाउजस एक्ट 1867 20 एक्स्प्लोसीव एक्ट 1884 21 रेल्वे एक्ट 1989 22 मेटर्निटी बेनिफिट एक्ट 1971 23 पेमेंट ओफ बोनस एक्ट 1965 24 इंडिस्ट्रियल डिस्प्यूक्ट एक्ट 1947 25 ट्रेड यूनियन एक्ट 1926 26 प्रोविडेंट फंज एक्ट 1925 प्रोविडेंट फंज या पी एफ भी इसको बोलते हैं 27 मिनिमम वेजेस एक्ट 1948 28 इंप्लोईज कॉंपनसेशन एक्ट 1923 29 मिनरल्स ओक्षन रूल 2015 30 कोल माइन्स एंड लेबर वेलफेर फंड वीपी एक्ट 1986 31 डीजी में सर्कूलर और यह डीजी में सर्कूलर जो होता है वह हर एक महीना अपडेटिट होता है तो इसका कोई यह मतलब पर्मनेंट साल नहीं है यदि आप लोग को इन में से कोई भी पीडिएफ का जोरत है तो अपमें कमेंट बॉक्स में कमेंट किजिए मैं आपको पीडिएफ प्रवाइट कर दूंगा यदि आप लोग को मेरे वीडियो पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक भी कर दीजिए और कुछ पूछना चाहें तो कमेंट भी कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट किजिए और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मैं और आगे इसी तरह का कर दो